जय श्री कृष्णा दोस्तों। दोस्तों आज हम अपने पिछले वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। पिछले वीडियो में मैंने accounting ऑफ सेल, कि सेल की accounting कैसे करें, इनकम की accounting कैसे करें, रेवेन्यू की accounting कैसे करें, वो मैंने समझाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ देख लीजिएगा और डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक भी शेयर कर दूंगा ताकि आप उसका पहला पार्ट देखें वीडियो का। और आज का जो वीडियो है वो सेकंड पार्ट है। मैं इसमें एक अलग टॉपिक बताने जा रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि पहला वीडियो देखना ज़रूरी है, अगर आपको accounting ऑफ सेल पता है तो कोई बात नहीं, ओके। अब मैं आज की वीडियो में accounting ऑफ एक्सपेंस, इनकम तो हो चुके हैं, अब एक्सपेंस की accounting करने जा रहे हैं। तो जैसा कि मैं चार चीज़ें हमेशा बोलता हूँ कि चार चीज़ों की accounting होती है, वो एक बार फिर से दोहराते हैं, वो कौन सी चार चीज़ें हैं? इनकम, एक्सपेंस, एसेट और लायबिलिटी। तो इनकम हम कवर कर चुके हैं अपने पार्ट वन में, ठीक है। अब एक्सपेंस है वो आज हम कवर करते हैं। सर एक्सपेंस की बात करते हैं। भाई किसी भी कंपनी में एक्सपेंस को समझना है तो हम क्या करें? सर दो तरीके के एक्सपेंस होते हैं, वो तो आपको ही पता है। वो क्या है? डायरेक्ट एक्सपेंस। और अगर आपको नहीं भी पता तो कोई बात नहीं यार, मैं हूं ना बताने के लिए, ठीक है। डायरेक्ट एक्सपेंस और इनडायरेक्ट एक्सपेंस, और इन्हीं की accounting करनी है। लेकिन पहले समझ तो लें कि डायरेक्ट एक्सपेंस है क्या और इनडायरेक्ट एक्सपेंस है क्या। फिर पता चले कल हो के कोई लेजर क्रिएट करना है और उसकी फिर ग्रुपिंग करते हैं ना कि कोई भी टैली में कोई लेजर क्रिएट करते हैं तो किस ग्रुप में जाएगा, डायरेक्ट एक्सपेंस, इनडायरेक्ट एक्सपेंस, तो आप फिर वहाँ पे गलती कर दोगे, इसलिए आपको पता होना चाहिए। तो डायरेक्ट एक्सपेंस जो प्रोडक्शन से रिलेटेड है, मतलब जिस चीज़ को आप प्रोडक्ट बना रहे हो, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो किसी प्रोडक्ट को जिसके बिना नहीं किया जा सकता, वो डायरेक्ट है। अब जैसे बात करते हैं फॉर एग्जांपल, सबसे बड़ा एक्सपेंस ही समझा रहा हूं मैं। सबसे पहला है मटेरियल परचेज करना। मटेरियल परचेज करना, तो ये मटेरियल परचेज करना, बताओ आप कोई गुड्स बना रहे हो, आप कोई प्रोडक्ट बना रहे हो, उसमें सबसे बड़ी चीज़ क्या है? अगर रॉ मटेरियल ही है, रॉ मटेरियल नहीं तो फिर बनाएंगे कैसे? तो परचेज करना, गुड्स को बनाने के लिए जो आपने रॉ मटेरियल परचेज किया वो सबसे बड़ा एक्सपेंस है किसी भी कंपनी के लिए। और अगर सर्विस इंडस्ट्री की बात करें तो भैया अपनी सर्विस देने के लिए क्या आप सबसे ज़्यादा किस चीज़ पे खर्च कर रहे हो? हो सकता है आप अपने लोगों को सैलरी दे रहे हो, वही आपके लिए सबसे बड़ा खर्चा है। कोई सॉफ्टवेयर है उसकी सॉफ्टवेयर फीस दे रहे हो, वही सबसे बड़ा खर्चा है। लेकिन मैन्युफैक्चरिंग में क्या होता है या ट्रेडिंग में क्या होता है, भाई परचेज का सबसे बड़ा एक्सपेंस होता है। तो परचेज की एंट्री कर लो और एक्सपेंस लगभग लगभग बुक हो गया है ना। तो भाई मटेरियल परचेज करते हैं, तो ये मटेरियल परचेज कौन सा खर्चा है ये भाई, कौन सा है, डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट है? डायरेक्ट है, क्योंकि इसके बिना तो आप आगे माल ही नहीं बना सकते ना।
तो ये डायरेक्ट एक्सपेंस कहलाएगा। तो सर अब मुझे एंट्री बताओ, ठीक है, परचेज एक सबसे बड़ा एक्सपेंस है। और दोस्तों मैं बता दूं आपको कि परचेज की एंट्रीज देखने के लिए, परचेज को मैनेज करने के लिए, परचेज जिन जिन से कर रहे हैं उन बंदों को पैसे कब देने चाहिए, ये सब देखने के लिए एपी मैनेजर हैं इंडस्ट्री में, अकाउंट पेबल मैनेजर, और उनकी पूरी टीम होती है। एक बंदा बिल एंट्री चढ़ा रहा है मटेरियल की, मटेरियल परचेज की, एक बंदा एसेसरीज की बिल परचेज चढ़ा रहा है, एक स्टेशनरी की परचेज चढ़ा रहा है, कोई जॉब वर्क के एक्सपेंस है वो चढ़ा रहा है। मतलब एक्सपेंस की एंट्री करने के लिए दस-दस बंदे हैं, सोच सकते हो। तो आप जो भी चीज़ पढ़ रहे हो ना, उसके बेस पे आपको एक जॉब मिल सकती है। आप इस चीज़ को समझ के, अपनी पढ़ाई को समझ के अपना बिजनेस प्लान कर सकते हो यार, कि मैं कोई काम करूं तो मेरा मटेरियल कैसे, उसका कहाँ से प्रोक्योरमेंट होगा, कैसे होगा, कैसे लेंगे उसको, कैसे चीपेस्ट सोर्स ऑफ फाइनेंस होने वाला है, वो सब तभी पता चलेगा ना, है ना। तो अब परचेज की इतनी सारी एंट्रीज होती है। मान लो किसी बंदे का किसी कंपनी में अगर 200 करोड़ टर्नओवर है, ठीक है, और पूरे साल में, पूरे साल में ये मान लेते हैं 3000 इनवॉइस जनरेट कर, इशू सेल इनवॉइस इनका बनता है। तो सोचो 3000 सेल इनवॉइस बनाने के लिए 3000 मटेरियल या नंबर ऑफ क्वांटिटी बात कर लेते हैं कि भाई 10 लाख पीस बनाते हैं। 10 लाख पीस बनाने के लिए कितना सारा रॉ मटेरियल लेना पड़ेगा, कितनी सारी एंट्रीज होंगी। तो एंट्री करने के लिए पर्सन तो चाहिए, तो फिर हम हायर करते हैं। आ जाओ भाई, परचेज की एंट्री कर लेते हो? यस सर कर लेता हूँ। तो बताओ जी परचेज की एंट्री क्या होती है? तो देखो एकेडमिक नॉलेज अब यहाँ काम आएगी। परचेज की एंट्री क्या होती है? Purchase account debit to creditor. भाई क्रेडिटर किनको बोला जाता है? क्रेडिटर उनका जिनसे आपने माल उधार पे खरीदा है, तो आप उसको क्रेडिट कर दोगे, ठीक है, इतना क्लियर है। ये एक सिंपल एंट्री है, purchase account debit to creditor. अब यहीं पे अगर कोई आपसे एंट्री पूछता है भाई बताओ परचेज की एंट्री क्या होती है, आप बोल दो क्रेडिटर अकाउंट डेबिट। <laughs> तो फिर कहानी तो खत्म हो गई। आपने क्या सोच के क्रेडिटर को डेबिट कर दिया यार? आपने तो ये दिखा दिया कि आपको ये भी नहीं पता कि क्रेडिटर असेट है या फिर लायबिलिटी है, क्योंकि क्रेडिटर को आपने डेबिट कर दिया और जबकि क्रेडिटर तो लायबिलिटी है, और लायबिलिटी को डेबिट तो आप कर ही नहीं सकते। लायबिलिटी का नेचर ही क्या है? क्रेडिट। और लायबिलिटी को अगर आपने डेबिट कर दिया तो यार इस बंदे को तो यही नहीं पता कि क्या असेट है क्या लायबिलिटी। अगर पता भी है कि इसको ये असेट है और लायबिलिटी है तो उसको यही नहीं पता कि असेट का नेचर डेबिट होता है और लायबिलिटी का नेचर क्रेडिट होता है। अब जिस बंदे को ये नहीं पता तो उसको हम जॉब क्यों दें? फिर वो क्या काम करेगा यार accounting में? उसने फिर क्या पढ़ाई करी है 3 साल या 5 साल, ठीक है। तो आप बिल्कुल फिक्स कर लो माइंड में कि यार क्रेडिटर एक लायबिलिटी और लायबिलिटी हमेशा क्रेडिट होता है, तो मैंने क्रेडिटर को क्रेडिट कर दिया, ठीक है, और परचेज को क्या कर दिया, डेबिट। ये एक बेसिक एंट्री है। अब इसी को मॉडिफाई करते हैं।
क्या ऐड ऑन कर देते हैं? जीएसटी। आपने देखा होगा कि भाई कुछ भी हम खरीदते हैं तो उस पर जीएसटी लगा होता है। तो मॉडिफाई करने का मतलब ये नहीं कि हम क्रेडिटर को डेबिट कर देंगे और परचेज को क्रेडिट कर देंगे, नहीं, हम क्या करेंगे, परचेज तो डेबिट ही होगा, परचेज होगा सौ रुपये से, और क्रेडिटर जिसका हमारे पास परचेज इनवॉइस आया है एंट्री करने के लिए, क्रेडिटर का जो इनवॉइस होगा ना वो होगा 120 से, लेकिन मेरे पास तो माल आया है सर सौ का ही, मैं तो 120 उसको क्यों दूंगा। तो दोस्तों जो बीस रुपये तुम जीएसटी का दे रहे हो ना, वो तुम्हारा आ जाएगा GST receivable account debit. Sir आपने जीएसटी रिसीवेबल को डेबिट कर दिया और रिसीवेबल तो आपने बताया था कि ये एसेट है। यस भाई, जीएसटी का कॉन्सेप्ट यही है कि जीएसटी बिजनेसमैन को अपनी जेब से नहीं देना है यार, उसको तो बस कलेक्ट करना है और दे देना है सरकार को। तो ठीक है, कलेक्ट तो बाद में करेगा, पहले वो दे देता है लोगों को। क्रेडिटर से जब बिल आया, मतलब जिससे उसने माल खरीदा, उसका जब इनवॉइस देखा उसमें जीएसटी लगा हुआ है, तो बंदा उसको पे कर देता है। फिर वो लिखता है अपने रिकॉर्ड में कि ये जीएसटी जो है ना मुझे आगे से कलेक्ट करना है, जब मैं सेल करूंगा ना तो लोगों से पैसे ले लूंगा, और लोगों से जो पैसे लूंगा मैं जीएसटी का, मान लो कि मैंने जीएसटी का ले लिया एक हज़ार रुपये और मैं ऑलरेडी जीएसटी पे कर चुका हूँ परचेज पे नौ सौ रुपये, तो मैं नौ सौ रुपये माइनस कर दूंगा, सरकार को सिर्फ सौ रुपये दूंगा जीएसटी का कि देखो जी मैंने ना आपसे आपको नौ सौ पहले दे दिए, मैंने इनसे हज़ार रुपये लिए और सौ रुपये ये मेरे पास एक्स्ट्रा वो मैं आपको दे दूंगा। लेकिन ये भी जो कंप्यूटेशन है वो तभी होगी ना जब कोई बंदा परचेज की एंट्री तो ठीक करे यार। अब कोई परचेज की एंट्री गलत चढ़ा रहा है, परचेज की एंट्री गलत कर रहा है, जीएसटी का अमाउंट गलत लिख रहा है, तो बताओ सोचो जीएसटी का अमाउंट गलत लिख रहा है तो इनपुट की कैलकुलेशन गलत हो जाएगी, मतलब मैंने कितना जीएसटी दिया उसको यही नहीं पता चलेगा किसी कंपनी को। फिर अगर जीएसटी का मान लेते हैं बुक्स में लिखना चाहिए था एक करोड़ का मैंने जीएसटी ऑलरेडी दे दिया है और अकाउंटेंट ने गलती कर दी और वो लिख रहा है सिर्फ पचास लाख का जीएसटी हमने दिया है। अब यहाँ पे सेल पे जीएसटी कलेक्ट कर लिया इसने सौ करोड़, मतलब मान लेते हैं डेढ़ करोड़, डेढ़ करोड़ में वो तो उसकी अकाउंटेंट के हिसाब से देख लेगा अभी पचास लाख माइनस कर दो, एक करोड़ दे दो सरकार को। लेकिन एक्चुअल में तो सरकार को पचास लाख ही देना था क्योंकि अकाउंटेंट ने गलती कर रखी है, पचास लाख नहीं था इनपुट, पचास लाख नहीं उसने जीएसटी पे किया है, पे तो किया उसने एक करोड़, डेढ़ करोड़ कलेक्ट किया, एक करोड़ पे किया, तो पचास लाख सरकार को दे देंगे। लेकिन इस अकाउंटेंट ने गलत कर दिया, पचास लाख की जगह एक करोड़ की जगह पचास लाख कर दिया, तो डेढ़ करोड़ में से पचास ही माइनस होगा और फिर एक करोड़ सरकार को चला, तो कंपनी का फाइनेंस तो बिगड़ गया यार, पचास लाख एक्स्ट्रा चला गया सरकार के अकाउंट में। तो ऐसा मत सोचो आपकी बस एक एंट्री करने जा रहे हो, आपकी एक एंट्री से फाइनेंशियल्स हिल सकते हैं, फाइनेंशियल सिचुएशन खराब हो सकती है कंपनी की, ठीक है ना। और जब ऐसे ही अकाउंटेंट जब परफेक्शन नहीं लाते अपने काम में तो उनको चेकिंग करने के लिए फिर ऑडिटर्स की ज़रूरत पड़ती है। इंटरनल ऑडिटर्स होते हैं, एक एक पेमेंट को चेक करते हैं, एक एक एंट्रीज को चेक करते हैं, है ना। तो क्यों ना हम एक परफेक्ट अकाउंटेंट बनने की तरफ सोचे और अकाउंटेंट बनने, बनना है या उसको और आगे Accounts Manager बनना है तो उस हिसाब से हम सोच के चलें।
आपको जब भी कोई जॉब मिले ना, या Accounts की जॉब मिलती तो आप अपने आप को मान लो कि यार मुझे एक दिन Accounts Manager बनना है, ठीक है। जब आप Manager के पॉइंट ऑफ व्यू से हर चीज़ को जानोगे, समझोगे, सीखने की इच्छा होगी, तो आप एक दिन Manager भी बन जाओगे। फिर जब Manager बन जाओगे तो सोचो यार मैं एक दिन सीएफओ बनूंगा, तो फिर एक सीएफओ के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सरकार सारी चीज़ों को देखोगे, फाइनेंशियल्स के या सारे डाटा को एनालाइज करोगे। तो एक छोटी जॉब छोटी जॉब नहीं होती है, वो आपके करियर की शुरुआत है, आपके लिए वो पहला स्टेप है। क्यों ना हम पहले स्टेप को ही इतना स्ट्रॉन्ग कर दें कि अगले अगले जितने भी स्टेप्स होंगे वो हम जल्दी जल्दी ले लेंगे और जल्दी जल्दी अपने टारगेट को अचीव कर लेंगे। तो परचेज का मतलब आपको समझ में आ गया होगा, परचेज की एंट्रीज समझ में आ गई होंगी। अब इसी को और मॉडिफाई करते हैं। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, देखो accounting बिना टैक्स की नॉलेज के नहीं कर सकते यार। अगर कोई अकाउंटेंट ये बोलता है ना मुझे जीएसटी का नहीं पता जी, तो फिर तू कर क्या रहा है भाई, तू तो फिर purchase account debit to creditor कर देगा, हैं, और फिर जीएसटी का पैसा कहीं मेरी बुक्स में दिखेगा ही नहीं मैंने कितना जीएसटी दे दिया है। और जब बुक्स में नहीं दिखेगा तो मेरी जीएसटी की लाइबिलिटी ज़्यादा बन जाएगी, क्योंकि मैं सेल पे तो जीएसटी कलेक्ट कर लूंगा, मेरा तो फाइनेंस बिगाड़ देगा। तो इसीलिए एक अकाउंटेंट को टैक्स का भी तो पता होना चाहिए कि उसकी एंट्री से टैक्स का क्या अमाउंट इफेक्ट होगा। अब एक और करते हैं, मॉडिफाई करते हैं। मॉडिफाई इसलिए कर रहे हैं कि आपको समझाता हूँ। परचेज कर लिया जी, एंट्री क्या होगी, परचेज अकाउंट Debit सौ रुपये, ठीक है जी। और क्रेडिटर जिसको भी एबीसी लिमिटेड या जो भी होगा उसको मुझे देना है एक सौ बीस रुपये। तो ये जो बीस रुपये है वो मैं उसको जो दे रहा हूँ वो जीएसटी रिसीवेबल है, मुझे तो सरकार सरकार से वो चाहिए, ठीक है ना। तो बीस रुपये मेरा रिसीवेबल हो गया। लेकिन एक नया सेक्शन आया 194 Q TDS on goods. अभी तक क्या था, टीडीएस एक टैक्स डिडक्टेड सोर्स होता है कि कोई बंदा किसी को पेमेंट करेगा ना तो उसकी टैक्स काट लेगा, टीडीएस काट लेगा और सरकार को जमा कर देगा। तो पहले टीडीएस सिर्फ सर्विस पे था, अब गुड्स पे भी कर दिया। तो गुड्स पे ये कर दिया कि आप किसी से 50 लाख से ज़्यादा परचेज कर रहे हो और फिर आप उसकी पेमेंट करोगे ना तो आप उसका कुछ हिस्सा टीडीएस काट लेना। ये एक बड़ी बड़ी कंपनी में ही होगी, छोटी मोटी कंपनी में तो नहीं होगी। और ये भी है कंडीशन कि भैया पिछले साल आपका टर्नओवर 10 करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए, तो भाई देख लो अगर है तो फिर हम क्या करेंगे यहाँ पे to TDS payable on goods, और हम उसको बोलेंगे क्रेडिटर को भैया देख मैं तुझे एक सौ बीस रुपये नहीं दूंगा, मैं एक फिगर राउंड फिगर ले लेता हूँ एक सौ अट्ठारह, मैं उसको हम बोलेंगे मैं तुझे एक सौ अठारह ही दूंगा भाई, दो रुपये तेरा टीडीएस काट लूंगा, मैं सरकार को जमा कर दूंगा, तो अपने जब ट्वेंटी सिक्स एस डाउनलोड करेगा तो देख लेना तेरा क्रेडिट दिख जाएगा। तो ये मैंने एक कंप्लीट एंट्री बताई है परचेज की। I think आपको समझ में आया होगा कि परचेज एक मेजर एक्सपेंस है, और अगर आपने ये समझ लिया तो हर एक्सपेंस में यही लिंक होगा, हर एक्सपेंस की एंट्रीज लगभग लगभग सेम होगी। तो I think आपको समझ में आया होगा। और अभी भी कुछ नहीं समझ में आया तो बोल दो यार अमित तू जो बता रहा है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, और समझा अच्छे से, तो मैं और समझाऊंगा यार, मैं तो बस कोशिश कर रहा हूँ कि आपको अपनी बात समझा सकूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं आपको हर चीज़ समझा पा रहा हूँ। आप बताओ मुझे यार, यार ये तूने गलत बता दिया, ये तू नहीं समझा रहा है, इस पोर्शन को तूने छोड़ दिया, ये भी समझा दे, तो मैं समझा दूंगा, ठीक है। और मेरे लिए भी एक लर्निंग पॉइंट होगी, मैं कोई साठ साल का बूढ़ा तो मैं नहीं हो गया कि नहीं नहीं मैं तो अब नहीं सीखूंगा। और इवन जो बूढ़े भी लोग भी होते हैं, और अगर वो बंदा सीख रहा है ना तो वो किसी जवान से कम नहीं है। और कोई जवान बंदा, एक यंग पर्सन अगर नहीं सीख रहा ना तो किसी बूढ़े से कम नहीं है। तो आप डिसाइड कर लो आप बूढ़े हो या जवान हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो मेजर एक्सपेंस परचेज का होता है, वो हमने देख लिया। अब आगे चलते हैं, और कौन से खर्चे होते हैं सर जो डायरेक्ट एक्सपेंस से रिलेटेड हो, वो है वेजेस। वेजेस फैक्ट्रीज में जो बंदे काम करते हैं ना, जो लेबर जिनकी वजह से माल बना रहे हैं। अब मान लो एक अकाउंटेंट ऑफिस नहीं गया तो क्या कंपनी में फैक्ट्री में माल नहीं बनेगा, प्रोडक्ट नहीं बनेगा? भाई अकाउंटेंट थोड़ी ना प्रोडक्ट बना रहा है, तो अकाउंटेंट तो वेजेस ले ही नहीं रहा, अकाउंटेंट को सैलरी दी जा रही है। मैं आपको ये डिफरेंस समझा दूं वेजेस और सैलरी का ना। सैलरी हमेशा एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ को दिया जाता है या सुपरवाइजर्स को दिया जाता है, वेजेस दिया जाता है लेबर को जो एक्चुअल में काम कर रहे हैं, प्रोडक्ट बना रहे हैं। जो अगर नहीं आएंगे ना तो प्रोडक्ट नहीं बनेगा, ठीक है। तो ऐसे लोगों को वेजेस दिया जाता है। तो वेजेस का मेजर खर्चा होता है भाई प्रोडक्ट बनाने में। सबसे पहले मटेरियल लेने के बाद क्या चाहिए अपने को, माल वो उसको बनाने वाला चाहिए। मान लो आप घर बनाना चाहते हो तो घर बनाने के लिए सबसे पहले क्या चाहिए यार, हाँ ठीक है भाई ये मटेरियल चाहिए हमें। अब मटेरियल आ गया तो मिस्त्री ढूंढो, है ना, जो बनाएगा घर। तो दूसरा काम वही होता है, किसी भी चीज़ में यही होता है, पहले आपने माल खरीद लिया, मटेरियल खरीद लिया, अब लेबर ढूंढ लो। तो लेबर को जो पेमेंट होगी ना वो आपके लिए वेजेस है, तो ये डायरेक्ट एक्सपेंस है। तो पेमेंट एंट्री क्या होगी भाई, वेजेस एक खर्चा है तो wages account debit, all the losses and expenses are debit. तो ये कौन कहता है, नॉमिनल का डेबिट। वेजेस को डेबिट कर दो और टू वेजेस पेबल कर दो, एक बार एंट्री ड्यू कर दो, और फिर इसी की पेमेंट जब करनी हो तो wages payable account debit to bank कर दो। मैं थोड़ा सा एक्सपेंस को लेकर एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि देखो अगर जो भी हम खर्चे करते हैं हम क्या करेंगे, wages account debit to bank, entry तो हम ये भी कर सकते हैं, लेकिन ये आप ना एक सेकंड एंट्री कर रहे हो, ये पेमेंट की एंट्री है, ये ड्यू की एंट्री नहीं है। तो आपको हर खर्चे को कोशिश करनी है कि ड्यू करें पहले। कुछ ऐसे खर्चे इसको ड्यू करने की जरूरत नहीं है, अदरवाइज हर खर्चे को पहले ड्यू करो। भाई ये भी फरवरी में चल रहा है, फैब का जो सैलरी का खर्चा है उसकी पेमेंट तो होगी मार्च में, तो अब सोचो मार्च में जाके आप एंट्री कर दो wages account debit to bank, तो एक लोग को तो ये लगेगा ना कि यार मार्च का खर्चा है ये, मार्च में पेमेंट हुई है। तो नहीं, इसके लिए आप क्या करोगे, मंथ एंड पे एक एंट्री करोगे, ड्यू करोगे, क्योंकि एक्रूअल कॉन्सेप्ट क्या कहता है भाई, पहले एक्रू हो गया ना किसी पीरियड का खर्चा, पीरियोडिकल कॉन्सेप्ट, एक पीरियड का खर्चा जब एक्रू हो गया तो उसी खर्चे को रिकॉर्ड कर दो, चाहे तुमने पे किया या नहीं किया, तुम्हें रिकॉर्ड तो करना ही पड़ेगा। और ये फंडामेंटल एजम्पशन है accounting का।
गोइंग कंसर्न, कंसिस्टेंसी और एक्रूअल कॉन्सेप्ट, ये तो आपको फॉलो करना ही है यार। तो आप अगर एंट्री नहीं करोगे ड्यू की तो गलत हो जाएगी ना चीज़ें, फरवरी का खर्चा रिकॉर्ड नहीं आएगा। अब मान लो भाई दस महीने का रेंट किसी को दिया नहीं, तो क्या आपको देना नहीं है क्या रेंट? देना तो है ही। तो आप जब तक ड्यू करी एंट्री करोगे नहीं, rent account debit to rent payable करोगे नहीं, करोगे नहीं, तो पता ही नहीं चलेगा। आप रेंट टू बैंक सीधे दस महीने बाद किसी एक महीने में डाल दोगे रेंट टू बैंक पचास लाख रुपए, ये तो गलत हो जाए, गलत हो जाएगा ना। तो इस तरीके से आपको पहले ड्यू की एंट्री करनी है। तो wages account debit to wages payable करेंगे, उसके बाद फिर वेजेस पेबल टू बैंक हो जाएगा। एक सेकेंड, नहीं ठीक है, तो ये मैंने वेजेस का कर दिया। और सैलरी तो सेम चीज़ है यार, salary account debit to salary payable, फिर salary payable to bank. Job work expense है जी, तो job work expense account debit to creditor, जिससे भी आपने कराया है, और इस पर टीडीएस कटेगा, सर्विस है ये, तो TDS on job work account credit कर दो। भाई सौ रुपये का खर्चा है, उसको देंगे हम अट्ठानवे रुपये, दो रुपये टीडीएस काट लेंगे। तो बेसिकली मैं आपको यहाँ एंट्री समझाने वाला हूँ, एंट्री समझा रहा हूँ मैं, ताकि आप एंट्री गलत ना करें। बस टैक्स की नॉलेज के लिए आपको जीएसटी और टीडीएस को लिंक करना पड़ेगा। मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा ताकि आपको आप मतलब थोड़ा सा हैंडी हो सके कि भाई हाँ ठीक है, इतना तो मुझे पता है कि इस पर ये टीडीएस है, इस पर ऐसे जीएसटी है। तो आई थिंक एक्सपेंस का पार्ट मैंने क्लियर किया है, समझाने की कोशिश की है आपको। और अभी भी अगर कोई क्वेरी है तो प्लीज़ आप मेरे से पूछ लेना। और देखो, खर्चे का नेचर हर इंडस्ट्री में, हर कंपनी में अलग-अलग होता है, तो आपको ना वहाँ जाके पहले एनालाइज करना पड़ेगा कितने टाइप के खर्चे हैं, और खर्चे कैसे एनालाइज करो भाई, उसकी बुक्स ऑफ अकाउंट देख लो, बुक्स ऑफ अकाउंट में देख लो, एक्सपेंस में जाके डायरेक्ट एक्सपेंस इतने टाइप के हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंस इतने टाइप के हैं, सेल्स मतलब इनकम, डायरेक्ट इनकम इतने टाइप की और इनडायरेक्ट इनकम इतने टाइप की, और सारे लेजर्स एक बार गो थ्रू कर लो, पढ़ लो, सीख लो, जान लो कि भाई इतने टाइप के खर्चे होते हैं इनके। कोई आपको बताएगा थोड़ी ना यार, आप किसी से हर चीज़ पूछोगे क्या कि कितने खर्चे होते हैं, कितनी, कितने टाइप की कमाई है, कितनी इनकम है। अरे भाई तुम पढ़े लिखे हो यार, तुम खुद देख लो ना बुक्स ऑफ अकाउंट में कि सौ लेजर हैं, सौ खर्चों के लेजर हैं, सौ इनकम के हैं, पचास इनकम के। जनरली इनकम तो कम ही होती है, खर्चे ज़्यादा होते हैं, खर्चे अलग-अलग टाइप के होते हैं, कस्टमर तो कम ही होते हैं, क्रेडिटर्स ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो ये मैंने समझाने की कोशिश की है कि खर्चे की accounting कैसे होती है। अगर फिर भी अगर आपको लगता है कि कुछ मैंने गलत कर दिया या कुछ मैंने छोड़ दिया समझाने से, तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा और अपनी गलतियों को भी मैं करेक्ट करने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। बस आप प्लीज़ मुझे बताइएगा ज़रूर। और अब मैं नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा एसेट और लायबिलिटी, मेजर पार्ट इनकम और एक्सपेंस का था जो मैंने कवर कर लिया। मैं यहाँ सिर्फ accounting के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा चीज़ें डिस्कस कर रहा हूँ, उसके बाद फिर मैं टैक्स और चीज़ें भी एक्सप्लेन करूँगा। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, एसेट और लायबिलिटी को कवर करेंगे। तब तक के लिए good bye friends, take care.